दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आपका इस वीडियो में, और इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं CTET 2021 पेपर वन के हिंदी के क्वेश्चंस को। हिंदी में जो भी प्रश्न आपसे पूछे गए थे उनको हम सॉल्व करने वाले हैं हिंदी लैंग्वेज वन। और हिंदी लैंग्वेज वन आपका स्टार्ट होता है I think question number 99 से, निन्यानवे से शुरू होता है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं सबसे पहला प्रश्न जो कि आपके हिंदी में पूछा गया था। तो आपका सॉरी क्वेश्चन आपका इक्यानवे से शुरू हुआ है, ये रहा आपका। और आप ऊपर देख सकते हैं लैंग्वेज वन यानी कि भाषा एक भाग चार हिंदी, यह पेपर CTET 2021 का है बच्चों, जो कि जनवरी 2021 में पेपर हुआ था। चलिए तो सबसे पहले आपको इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक इस गद्यांश में से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले आइए हम गद्यांश को पढ़ लेते हैं और उस गद्यांश के आधार पर हम आगे के प्रश्नों का जवाब देंगे। तो चलिए गद्यांश की पहली लाइन यहाँ से हम शुरू करते हैं। यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारा जो व्यवहार होता है उसी के अनुसार हमें फल मिलता है। ठीक है, जो समाज और संवेदना के नीति मूलक संस्थानों को अपने व्यवहार का हिस्सा बनाता है वही शांति पाने का हकदार होता है। अब यहाँ पे आपको दो पॉइंट ध्यान रखना है कि हमें नहीं भूलना चाहिए कि हमारा जो व्यवहार होता है उसी के अनुसार हमें फल मिलता है। तो फल किसके आधार पर मिलता है? व्यवहार के आधार पर। और हमें जो समाज की संवेदना और नीति मूलक स्थापनाओं को अपने व्यवहार का हिस्सा बनाना चाहिए। हमें अपने व्यवहार का हिस्सा किसको बनाना चाहिए? इन बिंदुओं को। तो हमें ये ध्यान रखना है। चलिए पूरे पढ़ लेते हैं। ओके, महावीर, बुद्ध, क्राइस्ट, नानक, गांधी जी अगर हमारे जीवन पर विराजमान है तो इसमें उनकी सदस्यता निरहंकार व्यवहार का योगदान है। वे जिए समस्त प्राणियों, प्रकृति और सृष्टि के लिए। उन्होंने समस्त प्राणी, प्रकृति और सृष्टि के लिए अपने जीवन व्यापन किया। उनके मन में किसी के लिए रत्ती भर भी भेदभाव नहीं रहा। अहंकार को विवेक से ही हटाया जा सकता है। यहाँ पे ध्यान देखिए, अहंकार को विवेक से ही हटाया जा सकता है। अच्छा, गांधी जी ने गुलामी से आज़ादी, यहाँ इस पॉइंट को ध्यान दीजिए, गांधी जी ने गुलामी से आज़ादी, मनुष्यता की सेवा और विवेक से मित्रता को अपना लक्ष्य बनाया। ठीक है, सबके प्रति समान दृष्टि का ही भाव और व्यवहार था गांधी जी, तभी विश्व नेता बने। गीता में कहा गया है कि समस्त प्राणियों के हित में सदा संलग्न रहता है और सबका मित्र होता है। जो सबके हित की बात करता है वो हमेशा क्या होता है? सबका मित्र होता है। अब महावीर सत्य की साक्षता साक्षात अनुभूति में मैत्री की अनिवार्यता की घोषणा करते हैं। यह अभूत सत्य है कि जो अपना मित्र होगा वह हर किसी का मित्र होगा। मतलब आप पहले स्वयं के बारे में अच्छा जरूर सोचिए और आप भी इसे आजमा सकते हैं, आजमा कर देख सकते हैं। महसूस होने लगा कि शांति, जिस शांति के लिए आप भटक रहे हैं वो कहीं और नहीं, आपके अंदर ही है। तो ये हो गए थोड़ा सा गद्यांश, और इसी गद्य के अंदर से हमें इक्यानवे से निन्यानवे के प्रश्न को हल करना। अब आइए, निम्न में से किससे गांधी जी ने अपने लक्ष्य नहीं बनाया? अपना लक्ष्य किसका नहीं बनाया? गुलामी से आज़ादी, मनुष्यता की सेवा, विवेक से मित्रा या गुलामों से आज़ादी। यहाँ पे याद रखिए, देखो कहते हैं ना गरीब मिटाना और गरीबी मिटाना में फ़र्क होता है। तो गुलामी से आज़ादी कि गुलामों से आज़ादी? तो गुलामों से आज़ादी का कभी लक्ष्य गांधी जी ने नहीं बताया, ये यहाँ पे भी आपको यहाँ पे दिया गया, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे गांधी जी अपना लक्ष्य किसको रखा था? गांधी जी ने गुलामी से आज़ादी, मनुष्यता की सेवा और विवेक से मित्रा को अपना लक्ष्य रखा था, ठीक है। तो यही आप देखेंगे तो गुलामी से आज़ादी, मनुष्यता की सेवा, विवेक, ये अपना लक्ष्य रखा था और इसका लक्ष्य नहीं रखा था। ये जो भी आंसर है ना आपको इसी गद्यांश में मिल जाएंगे। चलिए अगला देखते हैं। अनुच्छेद के अनुसार किसे अपने व्यवहार का हिस्सा बनाना चाहिए? ये तो पहली ही लाइन हमने कहा था कि हमें हमारे व्यवहार से मिलता है जो समाज की संवेदना तो होता है, तो ठीक है। हमें तो हमें यहाँ पे देखिए संवेदना और नीति मूलक संस्था स्थापनाओं को अपना व्यवहार का हिस्सा बनाता है। तो यहाँ पे देखिए अनुच्छेद के अनुसार हमें किसको अपना किसको अपना व्यवहार का हिस्सा बनाना चाहिए? समाज और संवेदनाओं के नैतिक मूल्यों की, गुरु नानक देव की शिक्षा, सत्य असत्य परिभाषा। तो यह पॉइंट तो साफ हमें पैराग्राफ में मिल गया था, तो यही हमारा क्या होगा, सही विकल्प होगा। अच्छा, गांधी जी विश्व नेता क्यों बने? तो गांधी जी किस क्यों विश्व नेता बने? क्योंकि सबके प्रति समान दृष्टि का भाव और व्यवहार था, गांधी जी इसीलिए विश्व नेता बने। तो उन्होंने सत्याग्रह किया या स्वतंत्रता आंदोलन या फिर सभी के लिए क्या था दोस्तों, समान दृष्टि और व्यवहार था। तो इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा? सभी के लिए समान दृष्टि और व्यवहार, बिल्कुल सही। अब आइए, महावीर, बुद्ध, क्राइस्ट, नानक व गांधी जी में क्या समानता थी? क्या सभी धर्मगुरु थे? क्या सभी सन्यासी थे या सभी भारत में? इनकी समानता क्या थी बच्चों? इनकी समानता ये थी कि सभी ने क्या किया, मानव कल्याण किया, ठीक है, मानव कल्याण के लिए कार्य किया। तो ये इसका सही विकल्प हो जाएगा, विकल्प नंबर चार। अब आइए विकल्प नंबर हम सॉरी प्रश्न संख्या 95 देखेंगे। निम्न में कौन सा शब्द भिन्न है? अब ये ये भी इसी पैराग्राफ का है। तो मित्रता, मनुष्यता, मित्र और वीरता, तो इन तीनों शब्दों में देखेंगे मित्रता, मनुष्यता और वीरता, तो ये कौन सी संज्ञा है? ये बच्चों भाववाचक संख्या है, संज्ञा है, ठीक है। जबकि मित्र क्या है? मित्र हमारा एक जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। तो इसमें ये तीनों भिन्न होंगे, मित्रता, मनुष्यता, वीरता एक होंगे, और इसमें भिन्न कौन सा होगा? मित्र हमारा इसका सही विकल्प हो जाएगा। अब आइए, अब यहाँ पे 96 नंबर देखते हैं कि सही शब्द चुनिए। सबके प्रति डैश दृष्टि का भाव और व्यवहार होना चाहिए। ये पैराग्राफ से भी मिल जाएगा, चलिए पैराग्राफ में देख लेते हैं, ठीक है। तो सबके प्रति यहाँ पे देखिए, सबके प्रति समान दृष्टि का, किसका बच्चों? समान दृष्टि का। तो यहाँ पे हमारा सबके प्रति कौन सा विकल्प हो जाएगा? समान दृष्टि का, सही हमारा विकल्प हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे एक अगला प्रश्न थोड़ा सा ग्रामर से है, ये अपना और पराया में कौन सा समास है? अपना, पराया, दिन रात, मित्र शत्रु, इन दोनों में एक द्वंद्व उत्पन्न होता है, ठीक है। तो इसके अंदर कौन सा द्विगु, तत्पुरुष, अव्ययी या द्वंद्व? तो इसके अंदर कौन सा समास होगा बच्चों? इसके अंदर होगा द्वंद्व समास। आपने देखा कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, आप बहुत आसानी से कर लेंगे, बिल्कुल घबराइए मत। ऐसे ही हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को रिपीट करेंगे। अब आइए, हमें किसके अनुसार फल मिलता है बच्चों? किसके अनुसार फल मिलता है? यही तो लिखा गया है, हमें किसके अनुसार फल मिलता है बच्चों?
देखिए कि हमारा जो व्यवहार होता है उन्हीं उसी के अनुसार हमें फल मिलता है। ये तो गद्यांश की पहली ही लाइन थी, तो हमें किसके अनुसार फल मिलता है ये हमारा प्रश्न था। तो हमारा किसके अनुसार, समाज के, व्यवहार के, बुद्धि के या वंश के? तो हमारा जो व्यवहार होता है उसी के आधार पर हमारा फल मिलता है, ये ठीक है। चलिए इस गद्यांश का आखिरी प्रश्न है दोस्तों कि शांति कहाँ पाया जा सकता है, स्वयं में, परिवार में, समाज में या धर्म में? आप गद्यांश को जरूर चेक करिएगा, गद्यांश में अगर उत्तर मिले तो प्लीज़ उत्तर को लिखिएगा। महसूस होगा कि हम जिस शांति के लिए भटक रहे हैं वह कहीं बाहर नहीं, आपके अंदर है। तो शांति कहाँ है? आपके अंदर है, आपके स्वयं में शांति है। तो शांति कहाँ मिलेगी बच्चों? स्वयं में ही मिलेगी, ठीक है। ये गद्यांश में लिखा है तो ये इसका सही। कितना आसान था, मज़ा आ गया ना। देखिए कितना आसानी से आपने दस प्रश्नों को यहाँ पे हल कर दिया। चलिए अब हमने यहाँ पे निन्यानवे तक के प्रश्नों को हल कर लिया हिंदी में। अब हम चलेंगे सौवें प्रश्न की तरफ। तो सौवां प्रश्न क्या है बच्चों? सौवां प्रश्न जैसे हमें गद्य से दिखा गया, अब यहाँ पे पद्यांश आ जाएगा, मतलब हमें पद एक यहाँ पे दिया है, कविता दी रहेगी, ठीक है। अब इस कविता से हमें कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे और कविता बहुत ही प्यारी कविता है। बिल्कुल आज एक कविता हमें एक संदेश देने जा रही है इस कविता के माध्यम से। देशवासियों सुनो, देश को नमन करो, देश ही आधार है, प्यार देश से करो। लड़ रहे हो आज क्यों छोटी छोटी बात पर, देश हित को भूल कर प्रांत भाषा जात पर, मिटा के भेदभाव को देश को सुदृढ़ करो और देशवासियों सुनो, देश को नमन करो। भ्रष्टाचार की लहर उठ रही नगर नगर, घोर अंधकार से सूझती नहीं डगर, ज्योति नीति धर्म की आज तुम प्रखर करो, देशवासियों देश को तुम नमन करो। देश आज रो रहा, देश का रुदन सुनो, बाट दर्द देश का मित्र देश के बनो, प्रेम पीयूष से द्वेष का समन करो। प्रेम पीयूष का मतलब प्रेम के अमृत से, पीयूष का मतलब क्या होता है? प्रेम के अमृत से। तो प्रेम पीयूष के से द्वेष का तुम समन करो, देशवासियों सुनो, देश को नमन करो। क्या बेहतरीन कविता यहाँ पे दी गई है सीटेट में। अब आइए, अब इससे हम प्रश्न को हल करेंगे। कविता में नीति धर्म की ज्योति प्रखर करने के लिए कहा गया है, ताकि क्यों कहा गया है बच्चों? जब आप इस प्रश्न को विकल्प से हल करेंगे तो थोड़ी सी समस्या होगी। जैसे कविता में नीति धर्म की ज्योति प्रखर करने के लिए क्यों कहा गया है? देश को प्रेम किया जा सके, देश का दर्द बांटा जा सके, आपसी भेदभाव को दूर किया जा सके या भ्रष्टाचार को दूर। तो आपको सारे विकल्प सही लगेंगे, लेकिन आपको क्या करना है, आपको कविता में आना है। नीति धर्म की ज्योति प्रखर करने के लिए कहा गया है, तो नीति धर्म की ज्योति प्रखर करने के लिए कहा गया गया है, यहाँ पे कहा गया है कि ज्योति नीति धर्म की आज तुम प्रखर करो। क्यों? क्योंकि भ्रष्टाचार की लहर उठ रही है नगर नगर, तो भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए ही क्या किया गया है, ज्योति नीति धर्म को प्रखर करने के लिए कहा गया है। तो ज्योति सॉरी नीति धर्म की ज्योति को प्रखर करने के लिए देश प्रेम दर्द आपने भ्रष्टाचार को दूर करना। आपका सही विकल्प क्या हो जाएगा बच्चों? भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए, ठीक है। चलिए देश आज रो रहा है, इस पंक्ति का क्या आशय है? देश में शांति का, जब शांति का वातावरण होगा तो देश क्यों रोएगा? ठीक है, देश में अशांति का वातावरण है, देश के नागरिक रो रहे हैं या देश में बाढ़ आई है? नहीं, तो देश में चूंकि अशांति का वातावरण है इसलिए कविता में कहा गया है कि देश आज रो रहा है। ठीक है, चलिए नीचे सॉरी यहाँ पे आपका अगला प्रश्न यहाँ से शुरू होता है कि द्वेष का समन किया जा सकता है। द्वेष का मतलब समन किया जा सकता है किसके द्वारा? प्रेम के द्वारा, नीति द्वारा, धर्म द्वारा या शासन द्वारा। तो दोस्तों द्वेष का समन किसके द्वारा किया जा सकता है? प्रेम के द्वारा ही किया जा सकता है। अब आइए, पीयूष का विलोम शब्द होगा। पीयूष का मतलब मैंने बताया आपको अमृत होता है, तो पीयूष का विलोम शब्द, अमृत का विलोम शब्द क्या होगा? क्षीर, नीर, अमृत या विष, जहर। अमृत का क्या होगा? जहर। चलिए बहुत सही। अगला प्रश्न है, भ्रष्टाचार का संधि विच्छेद करिए। तो भ्रष्टाचार का संधि क्या होता है? जिसका आचरण भ्रष्ट होना उसको भ्रष्टाचार कहते हैं। तो भ्रष्ट आचार है मतलब आचरण जिसका, तो भ्रष्टाचार नहीं होगा, भ्रष्टाचार नहीं, भ्रष्ट आचार होगा, बिल्कुल यही। तीसरा आपका सही जवाब हो जाएगा, भ्रष्ट आचार नहीं, ठीक ठीक है। तो समझ आ रही है बच्चों? चलिए बहुत सही। पांचवा दोस्तों, इसमें एक सौ एक सौ कविता के अनुसार देश को सुदृढ़ किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? कविता के अनुसार। तो चलिए कविता में चलते हैं। कविता में देश को सुदृढ़ किया जा सकता है कैसे बच्चों? तो यहाँ पे लिखा है कि मिटा के भेदभाव को देश को सुदृढ़ करो। तो कैसे किया जा सकता है देश को सुदृढ़? तो देश को सुदृढ़ यहाँ पे कविता के अनुसार देश को सुदृढ़ कैसे किया जा सकता है? देश हित को भूलकर समेत भेदभाव को मिटाकर देश को नमन दे। तो देश को कैसे किया जा सकता है बच्चों सुदृढ़? देश को सुदृढ़ किया जा सकता है समस्त भेदभाव को दूर करके। समझ आ गई बच्चों? तो चलिए, अगर यहाँ तक आपको समझ में आ गया हो तो यहाँ तक क्या था आपको दो गद्यांश और पद्यांश से, ठीक है। तो 100 से 5 आपने पद्यांश से और 91 से 99 आपने गद्यांश से प्रश्न हल कर लिए। ये बिल्कुल वो प्रश्न है जो कि आसानी से बच्चों इसमें आपको पूरे के पूरे 15 नंबर के आपको ऐसे प्रश्न मिलेंगे 15, और मैं चाहता हूँ कि हर एक बच्चों को इसमें 15 में 15 पूरा मिले, मिलना चाहिए बच्चों, ठीक है। चलिए अभी हम यहाँ से सॉल्व करेंगे प्रश्न संख्या 106 को, ठीक है। अब आइए, कक्षा में लिखना से प्रारंभ होता है, कैसे लिखने से प्रारंभ होता है, ठीक है। कक्षा में, छोटी कक्षा में आप बच्चों को लिखाना शुरू करते हैं तो कैसे आप शुरू करते हैं? अक्षर लिखने से, चित्र बनाने से, वाक्य लिखने से शुरू करें। शुरू से सबसे पहले देखिए अक्षर या फिर वाक्य, ये तो बच्चे कुछ सीखने के बाद से शुरू करेंगे, ठीक है। तो आप सबसे बच्चों को ना पहले चित्र बना के आप बताते हैं कि चलो पहले आपको एक आम का चित्र बनाना है या फिर किसी पक्षी का चित्र बनाना है या फिर किसी चूहे का, या फिर तो आप सबसे पहले बच्चे को कैसे सिखाते हैं, कोई चित्र बनाकर, या फिर आपने गोला बनाना है, तो इस तरह से आप शुरू करते हैं। तो इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा बच्चों? चित्र बनाने, ठीक है, चित्र बनाने से इसका सही विकल्प हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न है दोस्तों, भाषा कौशल के बारे में आप किस विचार से सहमत हैं? मतलब भाषा की स्किल्स होती है, जैसे कि आ, लिखने की कौशल, बोलने का कौशल, पढ़ने का कौशल, तो ये भाषा का क्या है बच्चों, एक कौशल, एक स्किल्स है, ठीक है। रीडिंग, राइटिंग, लर्निंग और सुनने का भी कौशल, लिसनिंग, ये स्किल्स है। तो भाषा कौशल के बारे में आप किस विचार से सहमत हैं, ठीक है।
यह एक निश्चित क्रम में सीखे जाते हैं। क्या मतलब ऐसा निश्चित क्रम है जैसे कि आप मान लीजिए पहले बोलना सीखेंगे, क्या निश्चित क्रम में सीखेंगे या सबको एक साथ सीख सकते हैं? मुझे लगता है सबको एक साथ सीख सकते हैं। यह एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं, एक दूसरे को प्रभावित नहीं करते हैं, गलत बात है। यह सभी एक साथ नहीं सीखे जा सकते, गलत बात। तो ये क्या होते हैं बच्चों, ये एक दूसरे से अंतर संबंधित होते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे। अगला प्रश्न है 108 कि हमारा प्रश्न है, ये बड़ा अच्छा प्रश्न है। पाठ्य पुस्तक में आप देखेंगे कि पाठ्य पुस्तक में रचनाएं एक वातावरण निर्मित करती हैं और अभ्यास प्रश्न उन्हें डैश उन्हें गहराई से डैश और व्यापक अनुभव स्तर से मौका देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखना है कि अभ्यास प्रश्न उन्हें क्या करते हैं, उन्हें जानने, ठीक है, उन्हें जानने, उसमें गहराई से क्या, उन्हें गहराई से परखने और अनुभव के स्तर से जुड़ने, मतलब जानने, परखने और जुड़ने। तो जानने और परखने और जुड़ने कहाँ है, हमारे यहाँ है, ठीक है। तो आप एक बार मिला लेंगे कि पाठ्य पुस्तक की रचनाएं एक वातावरण निर्मित करती हैं और अभ्यास प्रश्न उन्हें जानने, उन, उनसे गहराई से परखने और, और व्यापक अनुभव स्तर से जुड़ने का मौका देते हैं, ठीक है। तो ये इसका सही विकल्प हो जाएगा, विकल्प नंबर 4। अब आते हैं 109 प्रश्न। स्किनर के अनुसार, स्किनर, ये तो हमारा सीडीपी का एक क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन हिंदी में पूछा गया है क्योंकि हिंदी भाषा से संबंधित। स्किनर के अनुसार भाषा परिवेश से सीखी जाती है, भाषा अंतःक्रिया से सीखी जाती है, भाषा सीखना एक अत्यंत जटिल प्रक्रिया है या भाषा अनुकरण से सीखी जाती है। तो ठीक है, भाषा को इन चारों विधियों से सीखा जाता है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन स्किनर महोदय ने कहा था कि भाषा की क्षमता का विकास कुछ शर्तों के अंतर्गत होता है, जिसमें अभ्यास, नकल, रटने जैसी प्रक्रिया भी शामिल है। तो स्किनर ने ये कहा था कि भाषा नकल अनुकरण से भी सीखा जाता है, मतलब बच्चे देखते हैं कि घर के माँ बाप कैसे बोल रहे हैं या फिर घर के बड़े बुजुर्ग कैसे बोल रहे हैं, तो वो जैसे बोलते हैं वैसे नकल करने की कोशिश करते हैं, वो बच्चे सीखते हैं। ये स्किनर महोदय ने कहा था, ठीक है। तो भाषा किससे द्वारा सीखा जाता है? अनुकरण के द्वारा सीखी जाती है। ये स्किनर महोदय का तर्क, तर्क था। स्किनर और पावलोव जी दोनों ने ये कहा था। 110 प्रश्न देखेंगे कि प्राथमिक स्तर पर पाठ्य पुस्तक में दिए गए प्रश्नों का ध्यान से पढ़िए। अच्छा, अगर तुम पापा की जगह होते तो ठेला कहाँ लगाती, ऐसा तुमने क्यों तय किया, ये प्रश्न पूछा गया। अब इस प्रश्न से जुड़ा है विभिन्न व्यासों से, अनुभव की अभिव्यक्ति से, चिंतन क्षमता के विस्तार से या परिवार की जानकारी से। तो यहाँ पे प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि आपको टेन-, चिंतन करने की बात की जा रही है कि अगर तुम पापा की जगह होते तो ठेला कहाँ लगाते, ठीक है, ऐसा तुमने क्यों तय किया, ये क्या आपके चिंतन की बात की जा रही है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों, चिंतन क्षमता की विस्तार से। चलिए अगला प्रश्न हम देखेंगे, प्रश्न संख्या 111, हिंदी के प्रश्न को। हिंदी भाषा का आकलन करते समय आप किस हिंदी भाषा का आकलन करते समय आप किस बिंदुओं को सर्वाधिक महत्व देंगे? सर्वाधिक महत्व किसके देंगे? सहज अभिव्यक्ति, अलंकारिक भाषा, भाषा की रचना या फिर व्याकरण समस्त भाषा। अब यहाँ पे देखिए, अलंकारिक का मतलब कि अगर कोई भाषा का आप आकलन कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि भाषा कितना अलंकार, मतलब कितना सुंदर तरीके से बना के लिखा गया है, या फिर भाषा की संरचना कैसी है, या फिर भाषा में व्याकरण कैसा है। ये चीज़ें तो एक वक्त के बाद आप चीज़ के, सबसे पहले आप देखेंगे कि बच्चे की सहज अभिव्यक्ति, कि अपने विचारों को कैसे उसने भाषा में प्रकट किया, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? इसका सही जवाब हो जाएगा कि सहज अभिव्यक्ति, ठीक है, कि उसने अपने अपने विचार कैसे रखे हैं, उसका विचार कैसा रहा उस भाषा के माध्यम से। चलिए प्रश्न संख्या 112 देखते हैं कि प्राथमिक स्तर पर पढ़ना सीखने की शुरुआत करने के लिए आप किस सामग्री का सर्वाधिक महत्व देंगे, ठीक है। अक्षर ज्ञान का, वर्णमाला का, शुद्ध उच्चारण का, रोचक रोचक कहानियाँ। पढ़ना सिखाने की शुरुआत करना है। आप जैसे मान कोई बच्चा अभी तक नहीं पढ़ने की शुरुआत करी तो आपको उसको शुरू करना है, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आते ही उसका अक्षर ज्ञान कराने लगेंगे कि यह क है, क से कबूतर, ख से कबूतर, या फिर उसको पूरा वर्णमाला याद करा देंगे, या फिर उसको पहले ही कहेंगे कि क को क कहो, क को कुछ और ना, पहले उच्चारण, पहले आप उसको रोचक कहानियाँ बताएंगे ताकि उसको क्या थोड़ा सा इंटरेस्ट आए, उसकी रुचि आए उसको सीखने में, ठीक है। तो सबसे पहले सीखने की शुरुआत करने के लिए आपकी सामग्री का सर्वाधिक महत्व देंगे, तो सबसे पहले आप रोचक कहानियाँ, इसका सही जवाब है। चलिए बहुत सही। अब आइए एक प्रश्न है कि सलमा पहली कक्षा में पढ़ती है, वह किताब को कतब लिखती है, सलमा के लिखने का यह तरीका क्या दर्शाता है? क्या सलमा अज्ञान है, क्या स्ववर्तनी है, नि, नियंत्रित, देखिए नियंत्रित लेखन तो नहीं होगा कि उसने किताब को किताब को कतब लिख दिया। लापरवाही भी बच्चे को आप गलत इंपैक्ट नहीं दे सकते, गलत तरीके से नहीं पूरा सकते कि लापरवाह है सलमा या अज्ञान है, तो उसकी स्ववर्तनी है, मतलब वो अपनी इच्छा अनुसार उसने लिखा है, तो बाद में उसको हम क्या करेंगे, उसको सही करेंगे। आपने कहा कि किताब लिखो, तो किताब की जगह उसको जो समझ में आया उसने लिखा, ठीक है, फिर हम उसको क्या करेंगे, उसको सुधार करेंगे। तो इसका सही विकल्प क्या आ जाएगा, स्ववर्तनी। इसमें आप देखेंगे कि बच्चों को हम नेगेटिव चीज़ें नहीं कह सकते, बच्चों को मतलब गलत हम इल्ज़ाम भरे, जैसे अज्ञानता, नियंत्रित लेखन तो होगा नहीं, लापरवाही, अज्ञान और लापरवाही हम नहीं कहेंगे कि बच्चा अज्ञान है या बच्चा लापरवाह है, हमें बच्चे को और अच्छा बनाना है। अब आइए यह प्रश्न सीडीपी का है, कई बार रिपीट हुआ है बच्चों। सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखने का समर्थन किसने किया? तो सामाजिक अंतःक्रिया का भाषा सीखने का समर्थन किसने किया? स्किनर ने, पियाजे ने, वाइगोत्स्की ने या चॉम्स्की ने? तो बच्चों सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखने का समर्थन बड़े ही शोर जोर से वाइगोत्स्की, ले वाइगोत्स्की जी ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे प्रश्न संख्या 115 को, ठीक है। प्रश्न संख्या 115 है कि द्विभाषिकता और डैश उपलब्धियों का गहरा सकारात्मक संबंध है। ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल हो गया, ठीक है। व्यवसायिक, द्वित, साहित्यिक या विज्ञान, इसके बारे में मुझे भी बहुत व्याख्या नहीं पता, लेकिन इसका सही जवाब ये दिया गया है विद्युत, विद्युत, ठीक है। द्विभाषिकता और द्वित उपलब्धियों का गहरा सकारात्मक संबंध पाया जाता है।
चलिए आप कमेंट में मुझे बताएं कि द्वित का अर्थ क्या होता है और ऐसा इस बारे में क्यों कहा गया, तो मुझे बड़ी खुशी होगी, मुझे भी जानकारी लेके अच्छी लगी। प्राथमिक स्तर पर पढ़ाते समय आप हिंदी भाषा संबंधित किस पक्ष पर सर्वाधिक बल देंगे? बड़ा अच्छा प्रश्न है दोस्तों, कंफ्यूज करने वाला है। व्याकरण नियम, व्याकरण ज्ञान, भाषा ज्ञान या भाषा प्रयोग। आप प्राथमिक स्तर पर एक बच्चे को भाषा पढ़ा रहे हैं तो आपका सबसे अधिक बल किस पे देंगे? आप मान लीजिए उसको हिंदी पढ़ा रहे हैं तो आपका सबसे ज़्यादा फोकस क्या होगा कि वो हिंदी के व्याकरण सीख जाए, मतलब अच्छे तरीके से उसको व्याकरण आ जाए, या उसको व्याकरण का पूरा ज्ञान हो जाए, ठीक है, या फिर उसको भाषा का ज्ञान हो जाए, या वो भाषा का प्रयोग करना सीख जाए। तो सबसे पहले हम भाषा को क्यों पढ़ाते हैं? हम हिंदी पढ़ाने का मतलब होता है कि उसको पहले भाषा प्रयोग करना सीख जाए। इंग्लिश हम क्यों पढ़ाते हैं? इंग्लिश वो बोलना सीख जाए, इंग्लिश का प्रयोग करना सीख जाए, इंग्लिश को समझना सीख जाए, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? भाषा का प्रयोग। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या 117, ये हमारा लास्ट प्रश्न होगा, 120 वाला, तो तीन प्रश्न और बचे हैं। सत्रहवां प्रश्न है कि मौखिक भाषा का आकलन पर सर्वाधिक बल देता है क्या? मौखिक भाषा, ठीक है, किसी बच्चा मतलब मौखिक बोल रहा है तो उस भाषा पे आप आकलन करेंगे, जब उसका असेसमेंट या टेस्ट करेंगे तो आप किस पे ज़्यादा बल देंगे? आप ये देखेंगे कि उसने सही उच्चारण बताया कि नहीं बताया, या फिर विचारों की क्रमबद्धता, धारा प्रवाह की तीव्रता, सांस्कृतिक निष्ठ शब्दों का प्रयोग। अब यहाँ पे ध्यान देखिए, अब जैसे मान लीजिए कोई बच्चा एग्जाम्पल के तौर पे आप देखेंगे उर्दू, मान लीजिए उर्दू बोल रहा है, तो देखेंगे क्या उसने उर्दू के उच्चारण सही बोले कि नहीं, जैसे क को उसने क कहा कि नहीं, ऐसा देखेंगे। या फिर आप देखेंगे कि कितना तेज बोल रहा है, वाह क्या फ्लुएंट बोल रहा है। या फिर आप देखेंगे क्या उसने उर्दू के का जो सांस्कृतिक निष्ठ मतलब पुराने उर्दू के वर्ड हैं उसका प्रयोग। उसी प्रकार से हिंदी की अगर बात करें तो क्या उसके हिंदी के उच्चारण सही है, या हिंदी फास्ट बोल रहा है, या फिर top typical Hindi word use कर रहा है, इन सारी चीज़ों की। या फिर आप देखेंगे कि उसके विचारों की क्रमबद्धता, तो जो विचार अपने प्रस्तुत करना था उसने सही क्रम में रखे कि नहीं रखे मौखिक भाषा के असेसमेंट में। तो बिल्कुल इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? इसका सही जवाब हो जाएगा हमारा विचारों की क्रमबद्धता। चलिए बॉस, तीन प्रश्न और बच गए, तो हम प्रश्न संख्या अठारह देख लेते हैं। हम भाषा के माध्यम से डैश और डैश भी करते हैं। क्या करते हैं? सोचते और विचारते हैं, अनुभव और महसूस करते हैं, चिंतन और विचरण करते हैं, और सोचते और महसूस करते हैं। पहली एक चीज़ आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा, अगर किसी की भाषा बहुत कठोर है तो हमें तकलीफ होती है, अगर किसी की भाषा बहुत कोमल है, अगर वो प्यार से बात करता है तो हमें अच्छा महसूस होता है। तो देखिए भाषा में आप महसूस तो ज़रूर करेंगे, ठीक है, महसूस तो करेंगे, ठीक है। तो भाषा के आधार पर आप क्या करते हैं, आप सोचते भी हैं, ठीक है, क्या अनुभव करते हैं, कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका जो विकल्प सही होगा बच्चों, सोचते और महसूस करते वाला सही होगा, ठीक है। तो इसका सही क्या होगा कि भा, हम भाषा के माध्यम से क्या करते हैं, सोचते और महसूस भी करते हैं। चलिए सेकंड लास्ट प्रश्न है, इस वीडियो को खत्म करेंगे बच्चों। लाइक कर दीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करने से आ, मुझे ऐसा लगता है कि हाँ आपको चीज़ें समझ आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, और कमेंट में अपनी राय भी दे सकते हैं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी।
सेकंड लास्ट प्रश्न है कि हिंदी भाषा सीखने सिखाने का दायरा इतना बड़ा होना चाहिए कि ये डैश से उसका नाता ना टूटे। किससे? व्याकरण सीखने से, भाषा प्रयोग से, भाषा की परिभाषा या व्याकरण रटने से। तो देखिए रटने की तो बात नहीं, परिभाषा की बात नहीं, तो भाषा के प्रयोग से व्याकरण सीखने, केवल एक जैसे व्याकरण सीखने की बात कर देंगे ना तो आप केवल व्याकरण तक ही आपने सीमित कर दिया। तो हम देखेंगे कि हमारा क्या होना चाहिए, दायरा इतना बड़ा होना चाहिए कि हमारा भाषा प्रयोग से जो है बड़ा होना चाहिए कि भाषा प्रयोग से उसका नाता ना टूटे, ठीक है। तो हमारा भाषा प्रयोग से उसका नाता ना टूटे, ये हमारा सही जवाब हो जाएगा। बच्चों लास्ट प्रश्न है, वीडियो को जाने से पहले लाइक जरूर कर दीजिए, कमेंट में अपनी राय जरूर देखिए दीजिएगा। और अभी तक मैंने नहीं कहा वो है कि आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अपने चैनल से नहीं जुड़े हैं तो। लास्ट प्रश्न है बच्चों कि प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सीख सॉरी सीखने सिखाने में बाल साहित्य मदद करता है, क्योंकि बाल साहित्य मतलब बाल साहित्य जैसे जो किताबें हैं, बाल साहित्य की जो कहानियाँ हैं वो मदद करती हैं। क्यों? क्योंकि वो सरल होती हैं, वो रंगीन चित्रों वाली होती हैं, वो भाषा की रंगतें प्रस्तुत करता है या वो बच्चों के लिए होती हैं। तो बच्चों इसका सही जवाब होगा, हालांकि वो बच्चों के लिए होता है, सही बात है, वो रंगीन चित्रों वाली होती हैं, वो सरल भी होती है, ये सही बात है, लेकिन उसका उद्देश्य क्या है, उसका मेन उसकी विशेषता क्या है कि वह भाषा की रंगतें प्रस्तुत करता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, इसका सही विकल्प हो जाएगा विकल्प नंबर तीन। तो बच्चों इस प्रकार से हमने अब यहाँ पे आप देखेंगे तो दूसरा लैंग्वेज आपका शुरू हो गया। तो इस प्रकार से CTET 2021 में पेपर वन में पूछे गए जो हिंदी के प्रश्न थे, तीस प्रश्नों को हमने हल किया। आपने देखा तीस प्रश्नों में जो पंद्रह प्रश्न थे बच्चों आपके गद्यांश और आपके पद्यांश से जुड़े हुए थे, ठीक है। ये बहुत आसान है बच्चों, आप ऐसे ही कर सकते हैं। और उसके अलावा जो पंद्रह प्रश्न हैं वो आपसे इस प्रकार से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले सीटेट के एग्जाम्स में आप तीस में तीस करके आए हिंदी में, और पूरा बच्चों एक सौ पचास में आप एक सौ पचास करके आएँ। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। कमेंट में बच्चों अपनी राय जरूर दीजिएगा, मुझे इसका बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, और थोड़ा साथियों से रिक्वेस्ट करिए कि मेरे चैनल से जुड़े, मुझे बहुत अच्छा लगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया, अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत साथियों।